और क्या हाल ही मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना है मसाले वाले चटपटे आलू। जो छोटे छोटे आलू होते हैं इस सीज़न में आपको मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। इन्हीं छोटे आलू के द्वारा आज की रेसिपी को हमने बना के तैयार किया है। फिर आप इसको सब्जी की तरह पराठा, रोटी या पूड़ी के साथ खा सकते हैं, या फिर चाट की तरह आप बिना पराठा, पूड़ी, रोटी के भी इस सब्जी को एंजॉय कर सकते हैं। एक बार आप इस रेसिपी को इस तरीके से बना के देखिएगा, कुछ तीखा चटपटा खाने का मन किया तो ज़रूर ट्राई करिएगा। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं। आज की रेसिपी को बनाने के लिए एकदम छोटे छोटे साइज़ के जो आलू आपको मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं इस सीज़न में, इनको आप घर लेके आइए और अच्छी तरह दो से तीन बार पानी से धुल के उबाल के ठंडा कर लिया। उसके बाद पूरी छिकली को निकाल दिया। अब इसके द्वारा रेसिपी को बना के तैयार करेंगे। सबसे पहले गैस पे हमने एक पैन रख दिया। जब पैन गर्म हो गया तो इसके अंदर दो टेबल स्पून हमने तेल डाल दिया। बहुत ज़्यादा तेल मत डालिएगा, थोड़े से तेल के द्वारा ये रेसिपी बन के तैयार हो जाती है। जब तेल गर्म हो गया तो इसके अंदर आधा टेबल स्पून जीरा डाल दिया। कुछ सेकेंड जीरा को भुनने देते उसके बाद उबले हुए पूरे आलू को इसके अंदर डाल देना है। आलू को डालने के बाद जीरे के साथ अच्छी तरह पहले एक से दो मिनट तक इसको मिला लेते हैं। मिलाने के बाद गैस की फ्लेम लो कर देते हैं और चलाते हुए तीन से चार मिनट तक जब तक आलू के ऊपर एक हल्की सी परत नहीं आ जाती तब तक इसको हमने भून के तैयार करना है। जैसे जैसे आलू भुनता जाता है, जब आप आलू को गैस के लो टू मीडियम फ्लेम पे भून के तैयार करेंगे तो इस तरह से देखिए आलू के ऊपर स्पॉट आने शुरू हो जाएंगे और इसी तरह इसको चार से पाँच मिनट तक हमने भून के तैयार कर लेना है। आप और भी ज़्यादा इसको क्रिस्पी बना के तैयार कर सकते हैं तो थोड़ा सा तेल और डाल लीजिए। हमने थोड़े से तेल के द्वारा इस रेसिपी को बना के तैयार किया है। चौथाई टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल दिया और तीन से चार पीस हमने जो हरी मिर्च होती है थोड़े दिन बाद वो पक जाती है, उनको छोटे टुकड़े में काट के तैयार कर लिया, इसको डाल देती हैं। आप चाहें तो चिली फ्लेक्स भी इसके अंदर डाल सकते हैं। साथ ही साथ स्वाद के अनुसार आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने नमक को डाल दिया और आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने जीरे के पाउडर को डाल दिया। उसके बाद इसके अंदर आधा टेबल स्पून हमने अमचूर पाउडर डाल दिया। आप इस रेसिपी को केवल हल्दी पाउडर, चाट मसाला और नमक के द्वारा भी बना के तैयार कर सकते हैं। गैस की लो टू मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए इसको तीन से चार मिनट तक हमने भून के तैयार कर लेना है, जिससे मसाले इसके ऊपर अच्छी तरह से लग जाएं और सारे मसाले अच्छी तरह से भून के तैयार हो जाएं। जब ये तैयार हो जाता है तो दो से तीन टेबल स्पून इसके ऊपर हमने धनिया पत्ता डाल दिया, अच्छी तरह से मिला दिया, गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। पूरे आलू को एक प्लेट के अंदर निकाल के रख लीजिए और परिवार के साथ एंजॉय करिए। ये चटपटे मसालेदार आलू बहुत थोड़े से मसाले के द्वारा बन के तैयार हो जाता है और इसमें जीरे का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। आप चाहें तो इस रेसिपी को और भी मसालों के द्वारा बना के तैयार कर सकते हैं। इस तरह ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा TASTY लगती है, पर इसके स्वाद को और ज़्यादा बढ़ाना तो आप इसके ऊपर सॉस डाल लीजिए, इमली की चटनी डाल लीजिए या फिर धनिया की चटनी, प्याज, नींबू वगैरह अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।